नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका क्रेजी क्रिप्टो मिंटू में माफी चाता हूँ लाइब वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ आज क्योंकि आज थोड़ा सा भीजी था दूसरा घर से बाहर भी था तो इस बज़े से जो है आज जबकि दूसरा जो चैनल है मेरा उस पर तो आज एक भी वीडियो नहीं पड़ पाया क्योंकि आज थोड़ा टाइम ही नहीं मिला तो माफी चाता हूँ बाकी यह है कि मैंने अपडेट देने की पूरी कोशिस की और इसलिए आज भी यह थोड़ा सा घर से बाहर हूँ और लेट नैट पहुँँगा इस वज़े से आपको अपडेट देने टाइम पर जरूरी है तो 30% एक टोकन उपर गया मैंने ट्विटर पर सेर किया था तो भाई जिन्होंने जोइन नहीं किया है ट्विटर और टेलिग्राम मेरा इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है जोइन कर लेजिए और उसका बैल आइकन जो है उसको आउन कर लेजिए ऐसे ही मेरा जो यूटूब चैनल है उसका भी उसका बैल जो घंटा है उसको आप आउल पे सेलेक्ट कर लीजिए जिससे कि जैसे ही वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे तो चलिए अपडेट की बात करते हैं पहला है बिटकोईन का देखिए जो लग भग 1.5 बिलियन डॉलर का बीटीसी कॉइन बेस से निकला है और वो भी विदिन 48 आउर यानि के दो दिन में लग भग इतना ये बीटीसी वहां से निकला है तो कहीं ने कहीं कोई ऐसा तो नहीं कोई यहां भी चकर चल रहा हो भाई आज कल क्या हो जाता आप कुछ पता नहीं चलता आप यहां देखिए टू विड्रॉल वर्थ 50 के तो आप देख रहे होंगे कि यह जो दो ट्रांजक्शन आप देख रहे हैं जो बहुत कहीं ने कहीं मार्केट में कहते हैं डर पैदा कर सकते हैं और यह यह माली जीए कोई वेस में सबसे बड़े विड्रॉ हो गई है इससे पहले ऐसे विड्रॉ नहीं हुए थे आप देख रहे होंगे आपर आप यह देख लिए जब से कोई वेस बना है तब से इसकी यह जो है तीसरी सबसे बड़ी विड्रॉल है तो कहीं ने कहीं जब यह न्यूज मार्केट में आएगी तो देखे एक थोड़ा सा कहीं हो सकता है कि हलचल मार्केट में हो जाए क्यों कि 1.5 बिलियन डॉलर के बीटे सी बहुत होते है यानि कि तो जो भी है देखिए हम आज कल परिशान नहीं है तो जहली रहें इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है बागी देखते हैं और आगे अपडेट क्या है आप एक चीज और देखिए स्टार्टिंग में आप देख रहे होंगे कोईन हब का एक ट्वीट आया है जस्ट अभी अभी आया है ब्रेकिंग निज है सैम बेक्मेंट फ्राइड यानि कि जो एक्षेंज था उसका मालिक उसके पास सोलाना कोईन की टोटल होल्डिंग है लगभग 13.25% जो सोलाना कोईन सर्कुलेशन में है तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है जितना कोईन सोलाना मार्केट में है अभी जो सर्कुलेशन में है उसमें से 13.25% सोलाना जो है किसके पास है एलमेंडा रिसर्च के पास और एलमेंडा रिसर्च का तो हाल आप देखी रहें क्या है तो कहीं न कहीं में भी हो सकता है ये भी एक प्रॉलम की बात हो जाए क्योंकर कुछ न कुछ चीज़ें अभी वो कहते हैं वी आ रहा है एक नई न्यू जा रही है कि बताएए उसके पास जो अलमेंडा रिसर्च जो एफटी एक्स की है उसके पास 13.25% जो है जो सर्कुलेशन में टोटल सोलाना की सप्लाई यह उसका है तो ये बहुत बड़ी बात है अब मैंचीज है कि ये लोग बस मार्केट में न माल कोता रहे देखें मार्केट में माल आएगा तो प्रॉलम फिर करियेट होगी बहतर है ये अपने पास रखें मत बेचें अगर बेचेंगे तो देखें फिर प्रॉलम आएगी आपको एक चीज़ जो मैं पता रहा है एक कोईन और भी पंप हुआ है जो मैंने आपको अपने ट्वीटर पर सेयर किया तो मैं आपको उसके बारे में अभी बताता हूँ पहले थोड़ा मार्केट देख लेते हैं देखें मार्केट बेटी सी अपना जो है लेकिन हाँ यहां मैंचीज है डॉच कोईन डॉच कोईन को देखने जरूर है देखें डॉच कोईन अभी प्राइज जो है लगबग वन आवर में भी देखें 1.2% उपर है और करेंट में प्राइज चल ला है 0.092 की सीरिज में जो कल से अब तक लगबग 18-20% उपर हो चुका है प्राइज इसका क्योंकि कल से जब से मैं इसको अपडेट दे रहा हूँ मैं इसको आपको सुबह साम दोनो टाइम अपडेट दे रहा हूँ तो यह कल से अब तक यह उपर लगबग 18-20% आपको प्राइज दे चुका है और कोई इसमें न्यूजनी केवल वही एक 8 डॉलर वाली बात चल रही है कि क्या होता है इंटीग्रेशन होगा नहीं होगा वो बात की बात है लेकिन क्या है कहीने कहीं यह उम्मीद है कि जब डॉज कोईन को टेसला में एप्लाई किया जा सकता है तो ट्विटर में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ट्विटर में भी इसको इंटीग्रेशन किया जा सकता है तो डॉज कोईन में फिलाल यही चल ला है लेकिन हाँ मैं आपको यहाँ जरूर एक चीज़िए कहना जाओ सौड टर्म के लिए जो लोग अगर सोच रहें एंट्री बानाने की वो तो अब ना बनाए क्यों बहुत उपर प्राइश चला गया है जोनोंने पहले सा एंट्री बना रखे उनकी तो कोई बात नहीं वो होल्ड करें 20% प्राइश उपर जा चुका है तो डोज कोन में फिलाल और वो वाली अपडेट नहीं है कि साब यहाँ से कोई बूम आ रहा है क्योंको मार्केट में भी अभी ऐसी कोई हल चल है नहीं अब मैं आपको वो टोकन बताता हूँ जिसकी बात में आपको कर रहा हूँ को वो भी 30% उपर जा चुका है यह जो है आप देख रहे होंगे रेन इसकी मार्केट रेंक आपकी जो है 157 की है और यह देखे 24 आपरों में लगबग 21% उपर है और 7 डे में देखते हैं तो लगबग 62% उपर है तो यह कुल मिलाक है वो ही है ना कि आजकल मैंने आपको एक चीज़ कही है आजकल जो चीज़ चल लगी है करप्टरों कांसी में कुछ पता नहीं चलता कि कब कौन सा कॉइन पंप करने लगेगा क्योंकि एक तो situation इतनी डावा डोल है कि अंदाजा नहीं है बिलकुल भी कि market कब किसका tweet आएगा कब market नीचे चला जाएगा कब किसका tweet आजा positive कब market उपर चला जाए लेकिन कुछ coins ऐसे हैं जिनमें manipulation नहीं चलता है market में कोई sentiment ऐसा है नहीं जिसके विज़ेसे लगे कि market उपर जाएगा लेकिन फिर भी उनमें जो है manipulation चल रहा है तो अब यह नहीं कह सकते के rain में ऐसा क्या है अभी तक तो ऐसा कोई positive news मुझे इसमें देखने को मिली नहीं मैंने देखने कोशिस की लेकिन उतनी positive कहीं भी नहीं है कि जिससे कि इसमें जो है इतना pump आने की संबाबना जादा ना जा रहा है थोड़ा बोड़ा चलता है बाई 2-4-5-10% तक तो ठीक है लेकिन किसी में 60-70 तक इस beer market में pump आ जाए तो वो थोड़ा सा सोचने वाली बात हो जाती है market में देखिए यह लगबग जो है आपको सभी बड़े exchange ओपर available है Binance पर है तो इसका मतलब यह है कि सभी पर आपको मिल जाएगा लेकिन बात सारी वो ही है कि ऐसी क्या इसमें situation अभी बन गई जो कि यह pump कर रहा है तो कुछ नहीं सा अभी ज़ादा तर यही लगता है कि सब manipulation ही चलना है करंट में प्राइज आप देखी नहीं 0.1 246 की सीरिम चलना है और 21% उपर है all time high जो इसने बनाया था वो 1 dollar लगबग 1.8 dollar का बनाया था और आप देख रहे होंगे market में trading volume अभी इसका अच्छा बड़ा हुआ है लगबग 74% बड़ा हुआ है maximum supply इसकी 1 billion हो सकती है और circulation में भी लगबग उतनी आ चुकी है 999 million की circulation में आ चुकी है तो कुल मिला के supply का तो मामला यह है कि देखे साब supply तो इसकी market में ही है सारी market में आप थोड़ा सा alert रही है आज कल का तो वही है आप निश्चिंत होके नहीं बैठ सकते market में जितना alert रहेंगे उतना ज्यादा बहतर है और ये Twitter, Telegram सबको join कर लिए कि उन्हें कुछ जाता नहीं है ना कुछ खर्च होता है और इनका bell notification on कर लिए जिससे कि जब भी कोई आपको ऐसा update दिया जाए तो तुरंत आप उसको देख सकें तो ये थे अभी तक के update बाकी लाइब में मिलेंगे आपसे कल बाकी आज तो देखें मैं लेट नाइटी पहुंचूँगा तो फिर मिलते हैं नमस्कार